Buddha को भी मैं ऐसे ही डिटेल करूँगा, बिल्कुल सिमिलर डिटेलिंग होगी लेकिन अलग स्टाइल में। बेसिक्स लिख लो इनके बारे में। Basics, born 563 BC, Lumbini, Kapilvastu, father Shuddhodana, he was leader of Shakya Republic, mother Mahamaya और Gautami was the caretaker, step mother, caretaker, मौसी भी थी ये इनकी, ठीक है। Married to Yashodhara at the age of 16 and at the age of 29 he left the home and went in search of knowledge. बोध गया में उनको ज्ञान प्राप्त हुआ 6 वर्ष के बाद, बिहार। जो लिखा हुआ है वो पिटक्स में लिखा हुआ है, सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ये पाली लैंग्वेज में है। ये सब 3 मार्कर हैं जो सब किताबों में, कोई भी किताब उठाओगे सब मिल जाएगा तुम्हें, ठीक है। और ही डाइड इन 483 बीसी, कुशीनगर, जो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। सबसे पहले इन्होंने कहा है फोर नोबल ट्रुथ्स, चार आर्य सत्य, फोर नोबल ट्रुथ्स। मैं तुमको वो तुमको पहले लिखवा रहा हूं, 3 नंबर 5 नंबर सब फटाफट लिख लो। और इन्होंने कहा है दुख सबसे पहला ट्रुथ है, दुख। दुख कहा है ना, world is full of sorrows and sadness. दुख समुदय सेकंड, दुख समुदय, दुख उत्पन्न कैसे होता है? It is due to desires. Desires, इच्छाओं से दुख की उत्पत्ति होती है। दुख निरोध, this is cessation of sufferings, दुख कैसे रुकेगा? दुख निरोध। एंड दुख निरोध समुदय, This is how to prevent this suffering, ये इनका दुख निरोध समुदाय है, ठीक है। और इसी के लिए उन्होंने कहा है अष्टांगिक मार्ग को पालन करोगे तो तुम्हारा वो हो जाएगा। तो इसके लिए उन्होंने क्या दिया? राइट अंडरस्टैंडिंग। अष्टांगिक मार्ग हिंदी में आप लोग अपने हिसाब से लिख लेंगे, हर जगह हर किताब में मिलेगा। हम इसको एक फॉर्मूला है अट्सा लिमिक में बोलता हूं इसको इंग्लिश में अट्सा लिमिक, और इससे आपके आठों शब्द मिल जाते हैं अपने को। Right understanding, right speech, right truthfulness, right livelihood, ठीक है, right conduct, right effort, right mindfulness और राइट कंसंट्रेशन। आठ हो गए, और राइट कंसंट्रेशन, ठीक है। और इन्होंने बिल्कुल सरल ढंग से कहा है, ये होगा तो ये होगा, ये होगा तो ये होगा, ये होगा तो ये होगा, ये होगा तो ये, मतलब एकदम कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप इनका है। क्या है? प्रतीत्य समुत्पाद, प्रतीत्य समुत्पाद। This is theory of dependent origination, theory of dependent origination. Sufferings. Then consciousness, that is due to mental impurities. Then name and form, नाम स्वरूप। नाम और स्वरूप, हमारा शरीर बनता है ना, नाम होता है हमारा स्वरूप बनता है, और इस नाम और स्वरूप के सेंसेस होते हैं, सिक्स सेंसेस। इसमें उन्होंने आंख, नाक, कान, जबान, शरीर और मस्तिष्क दोनों को दिया है, जिससे हम एक्सटर्नल वर्ल्ड से कनेक्ट करते हैं, ठीक है। देन कॉन्टैक्ट, संपर्क, देन फीलिंग, जब फीलिंग आती है तो क्रेविंग आती है, नेक्स्ट पॉइंट क्रेविंग, और जब क्रेविंग आती है तो हम उसी से लटक जाते हैं, क्लिंगिंग।
उसके बाद फिर होता है बिकमिंग, फिर बर्थ, फिर एजिंग, फिर डेथ। बर्थ, फिर एजिंग, फिर डेथ। तो बेसिकली ये कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि यदि आप इसको थोड़ा सा कायदे से देखेंगे तो आपको बहुत बढ़िया दिखता है कि इन्होंने अपने आप को बिल्कुल प्रैग्मेटिक थॉट प्रोसेस दिया है। अज्ञानता है तो सारे दुखों का जड़ वही है, ठीक है। अब आप देखें, यदि इसको हम तीन पार्ट्स, चार पार्ट्स में बांटे तो इन्होंने वीकनेस दिया है, रिलेशनशिप दिया है, बेसिक इंस्टिंक्ट्स दिए हैं और फिर उससे डेस्टिनी दी है। तो वीकनेसेस में कौन-कौन से हैं? इग्नोरेंस, इग्नोरेंस, इग्नोरेंस से हमारी एक्टिविटीज हो जाती हैं। देन कॉन्शियसनेस आता है, देन नेम एंड फॉर्म आता है, देन सिक्स सेंसेस हैं, देन कॉन्टेक्ट्स हैं। तो पहला जो वीकनेस में है वो इग्नोरेंस, एक्टिविटी और कॉन्शियसनेस है हमारी। फिर हमारे रिलेशनशिप में नेम एंड फॉर्म है, सिक्स सेंसेस हैं, कॉन्टैक्ट है, ये रिलेशनशिप में है, छह हो गए। फिर हमारे बेसिक इंस्टिंक्ट हैं जिसमें सेंसेस हैं, क्रेविंग है और अटैचमेंट है, ये नौ हो गए। फिर इस अटैचमेंट से कर्म भाव आता है, फिर इस अटैचमेंट से बर्थ होता है और ओल्ड एज और डेस्टिनी होती है। ये हमारी डेस्टिनी का पार्ट है। तो हमने चार पार्ट में इसको बांटा है, वीकनेसेस, रिलेशनशिप्स, बेसिक इंस्टिंक्ट और डेस्टिनी। तो ये जो जन्म मृत्यु का चक्र है ये तभी खत्म होगा जब हमारा इग्नोरेंस खत्म होगा। अब इतनी बात तो आपको समझ में आ गई। अब उन्होंने जो बोला था वो तुमको यदि याद हो तो ठीक है, नहीं तो मैं याद दिला सकता हूँ तुमको। एक उन्होंने जो बोला था वो बहुत अच्छे से तुमको याद होगा, मुझे ऐसा लगता है याद होगा। जैसे बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। यहां पर हम इस संघ की बात कर रहे हैं। अब मैं इस पे थोड़ा सा काम करूंगा जिस पे आपको लिखना चाहिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि इसमें आपको बहुत ज्यादा कोई बहुत परेशानियों वाली बात आती है। ये वो चीजें हैं जो आप पढ़ते रहते हो और फिर आपको लगता है कि इस पे लिखने का हमारे पास कुछ है ही नहीं, क्योंकि इससे तो हमारा काम चलने वाला नहीं। जो ये क्वेश्चंस तो कभी बनते नहीं है। बनेंगे क्या? इंपैक्ट बनेगा, क्या? थॉट और उसका कॉन्सिक्वेंस, यही बनेगा ना। तो चलिए फिर शुरू करें हम लोग अपनी उस कहानी को जिसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। देखो, पहली चीज तो यह है, जब वो कहते हैं बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि, इसका मतलब क्या हुआ? ठीक है, शुरू करें अब इसको हम। चलिए, जब भी ये हम Buddhism को पढ़ते हैं तो हमारे पास ये है कि he gives us an insight about seven factors of mindfulness और एनलाइटनमेंट। सात कारक हैं जिससे हमको प्रबोधन मिलेगा, प्रबुद्ध होंगे, ज्ञान प्राप्त करेंगे। वो कौन-कौन सी चीजें हैं? नंबर वन, थॉट प्रोसेस अब Buddhism का डिफरेंट चलेंगे। पहला है माइंडफुलनेस। माइंडफुलनेस, मस्तिष्क हमारा ठीक से काम करना चाहिए। दूसरा है इन्वेस्टिगेशन, जांच, निरीक्षण। देन एनर्जी, ऊर्जा। देन ब्लिस, आंतरिक प्रसन्नता हमारी ब्लिस होती है। देन ट्रैंक्विलिटी, शांत चित्त रहना। देन कंसंट्रेशन, ध्यान। एंड देन इक्वानिमिटी, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर वाली बात है। तो ये कितने फैक्टर्स हो गए हमारे पास? माइंडफुलनेस, इन्वेस्टिगेशन, लिखो M I E B, M I E B, mindfulness, investigation, energy, bliss. Then T C E, tranquillity, concentration and equanimity. ये सारे सात, सातों शब्द जो तुम्हारे हैं ये Buddhism को डिफाइन कर जाते हैं। आदित्य, समझ में आ, बात आ रही ना? क्योंकि किताब में नहीं लिखा है ये, लेकिन इसको तुम्हें निकालना पड़ेगा। ठीक है।
तो इनका विजडम क्या है? What is wisdom? अब जरा विजडम के बारे में बात करें तो जो Buddha का विजडम है बड़ा प्रैग्मेटिक विजडम है। उनका विजडम है educate yourself to remove ignorance, शिक्षित करो ताकि अज्ञानता खत्म हो। Communication within yourself and outside yourself, अपने से बात करो और बाहर बात करो। हीलिंग ऑफ द थॉट्स, विचारों को पवित्र करो। ऑनर पीपल, लोगों का सम्मान करें। देन पेशेंस, धैर्य रखिए। देन अंडरस्टैंड वन अनदर, एक दूसरे को समझिए। एंड देन लव, प्रेम। ये इनका विजडम फैक्टर है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये जो बात कही है, अब इसमें जरा Buddhism का थॉट प्रोसेस समझ लें। Buddhism में कुछ लोग ऐसे रहे हैं जो बहुत बदमाश रहे हैं, जो Buddhism को समझ नहीं पाए, उनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे अभी। तो जब हम Buddha की बात करते हैं तो ये तुमको कहानी सारी चार आर्य सत्य हो गए, त्रिरत्न हो गए, सब हो गए हमारे पास, हो गए कि नहीं हो गए? सत्य, अहिंसा, परिग्रह तो उसमें भी है, पढ़ा ही होगा तुमने, हमें बताने की जरूरत। मैं उन चीजों पे नहीं जा रहा हूं जो तुमको किताबों में मिल रही हैं, हम उन चीजों पे जा रहे हैं जो तुम्हें लिखनी है एग्जाम में। तो Buddhism का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है मिडिल पाथ। क्या है? Middle path. जब हम मध्यम मार्ग की बात करते हैं, it means it is acceptable to all, it is acceptable to all. मध्यम मार्ग सबको स्वीकार्य है कि नहीं है? मध्यम मार्ग क्या कह रहा है? No extreme pleasure and no extreme pains. ना हमें बहुत ज्यादा प्लेजर लेना है, ना बहुत ज्यादा पेन्स लेना है, मजे में रहो ना अपनी जिंदगी में, मध्यम मार्ग अपनाओ। चलो, Buddhism इसलिए आगे बढ़ा क्योंकि इसने मिडिल पाथ को चूज किया, स्वीकार किया। और यही कारण है कि Buddhism spread throughout the world.
Spread of Buddhist thought क्यों बढ़ा? इसीलिए बढ़ा ना, क्योंकि सब इसको मान सकते हैं। और इसकी वजह से जो मिडिल पाथ है, इसकी वजह से हम यदि कहें इंटरनेशनल रिलेशंस आज भी हमारे बड़े अच्छे हैं। है अच्छे कि नहीं है? चाहे वो जापान हो, चाहे वो साउथ ईस्ट एशिया के सारे देश हो, आप जाओ वहाँ बुद्ध ही दिखते हैं हमें तो। मतलब हमने बुद्धिस्ट पगोडा, बुद्धिस्ट टेम्पल्स इतने देखे हैं कि हमको लगता है यार कि हम कहाँ आ गए, अपने देश में तो इतने मुझे दिखे ही नहीं जितने हमको विदेशों में दिख गए। और एक शायद कभी मैंने तुमको बुद्ध और नाचघर कविता सुनवाई हो तुम लोगों में से किसी को, कितने लोगों ने सुनी है बुद्ध और नाचघर कविता? तुमने सुनी है? कहाँ सुन ली? यूट्यूब पे सुनी है। कितने लोगों ने सुनी है बुद्ध और नाचघर कविता? आप लोगों में से किसी को मैंने सुनवाई तो होगी, ऐसा तो नहीं नहीं सुनवाई है। मैं सुनवाता हूँ, और वो इसलिए सुनवाता हूँ क्योंकि वो अमिताभ बच्चन ने कहा है उसको और हरिवंश राय बच्चन ने लिखा है उसको। ठीक है, नहीं हम खोल चुके बेटा, आप सुनवा ही देंगे तुम्हें, वो कोई बात ही नहीं उसमें।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
इसमें आपको बुद्ध के थॉट भी मिल जाएँगे
शरणं
और बाकी चीजें भी दिखेंगी आपको, इसमें थॉट प्रोसेस भी मिलेगा, इसमें लिखा कुछ नहीं आएगा, आँख बंद करके सुन सकते हो।
गच्छामि।
बुद्धं।
तो एक जो हमारा मिडिल पाथ है उससे क्या हुआ? इंटरनेशनल रिलेशंस कहां कहां है आप देखो, Japan, South East Asia, China, ये पूरा का पूरा हमारा इंटरनेशनल रिलेशंस बुद्धिस्ट फिलॉसफी पे चलता है। जापान ने जितना पैसा बोध गया पे खर्च किया है कोई दूसरा देश नहीं खर्च कर सकता, बहुत पैसा लगाया वहाँ पे, ठीक है, यहाँ तक कि श्रीलंका भी, अब उसके पास हो तो लगाए, ठीक है। तो ये सब हमारे देश हैं कुछ आसपास। क्लियर? Then national integration, पूरे देश में हर जगह Buddhism है, है कि नहीं है? आप नॉर्थ ईस्ट में देखिए Buddhism है, सेंट्रल इंडिया में देखिए, महाराष्ट्र में देखिए, पूरे देश भर में नेशनल इंटीग्रेशन Buddhism ने किया था। देन इक्वालिटी, सब बराबर हैं, यही कह रहे हैं ना Buddha. तो अगेंस्ट द कास्टिज्म, जाति प्रथा नहीं होनी चाहिए। वैसे बहुत सारी चीजें हैं जो मैं अभी बोलना नहीं चाह रहा हूँ, लेकिन जाति प्रथा, अनटचेबिलिटी खत्म। Then fourth, dignity to, dignity to human beings, dignity to human beings हुआ, इनका थॉट प्रोसेस है, सबको सम्मान मिलना चाहिए। महिलाओं को भी संघ में प्रवेश दिया, एक्सक्लूड नहीं किया उन्होंने उनको, ठीक है। और सबसे पहली महिला कौन? उनकी मदर गौतमी, उनको उसमें संघ में प्रवेश दिया उन्होंने। क्लियर? ठीक है। Then fifth, literary expansion, Pali and Sanskrit, ठीक है। जो इंडियन लिटरेचर पाली में गया और उसके बाद थर्ड सेंचुरी के बाद ये लिटरेचर हमारा संस्कृत में शुरू हो गया। जब महायान लिटरेचर बनना शुरू हुआ तो वो कहाँ गया? वो हमारा पूरे विश्व में जा रहा है महायान लिटरेचर। तो ये हमारा लिटरेरी इंटीग्रेशन है। सोशल सॉलिडारिटी, सामाजिक निष्ठा का जन्म हुआ इससे, मिडिल पाथ से। सोशल सॉलिडारिटी, सामाजिक निष्ठा, इट प्रमोटेड सोशल सॉलिडारिटी। ये सब शब्द तुम लोग थोड़ा थोड़ा सा लिखते चलना, बहुत कठिन शब्द नहीं है, सरल है, बस आप लोगों ने इस्तेमाल नहीं किए इसलिए परेशानी होती है। सोशल सॉलिडारिटी, ठीक है। फिर लिखें awareness about Karma, कर्म के प्रति जागरूकता भी दी। दी इन्होंने, तो कर्मा भी है इसमें, मतलब एक्शन ओरिएंटेशन है। चुपचाप बैठ के सिर्फ मेडिटेशन नहीं करना है अपने को, अपने को कर्म भी करना है। Eighth, development of architecture due to influence of Buddhism. Buddhism के इन्फ्लुएंस से आर्किटेक्चर बना है। आर्किटेक्चर, जो ये आर्किटेक्चर है, इसमें आप लोग देख रहे हैं कितने सारे विहार हैं। क्या क्या है? विहार, और क्या है? चैत्य और स्तूपास। आप जब राजाओं ने ये सब बनवाया है आर्किटेक्चर, तो they had belief on Buddhism, और इस बिलीफ सिस्टम से जब इस तरह का डेवलपमेंट हुआ है तो इससे हमारी कई सारी चीजें बन के आती हैं। A, new thought process, B, employment generation. जब ये बनाएँगे तो किसको काम मिलेगा? मिलेगा काम लेबर को, employment generation. C, empowerment of commoners. D, women liberty and dignity. ये भी अपने दिमाग में रखना आप, ये आर्किटेक्चर से है, ठीक है? बात समझ में आ रही है? क्लियर? देन नवा, सेसेशन ऑफ वॉर्स, अशोक। अशोक ने कहा भेरी घोष के बजाय धम्म घोष होना चाहिए, युद्ध रुके इसकी वजह से। थर्ड सेंचुरी बीसी की बात कर रहा हूँ मैं। युद्ध ने कहा था ना, अशोक का मन बदल गया, तो युद्ध खत्म मतलब हम ये सोचें कि हमने कितना सारा जीवन बचा लिया, बचाया कि नहीं बचाया? और सबसे बड़ी बात यह है, Life with a reason, vision and mission. ये 10 पॉइंट आप लिखोगे और ये नहीं मिलेगा कहीं पर। These 10 points are mandatorily to be written in your copies. ये तुम्हारी कॉपी में आना चाहिए। ये है Buddhism का प्रॉपर एथिकल कंसेप्ट। बाकी तुमने जो किताब में लिखा वो हम तुमको पढ़ा करके करेंगे भी क्या? तुमको हिस्ट्री क्लास में पढ़ाया जा रहा वो, हम उस क्लास में ले जाकर के तुमको क्या करेंगे? तुमको हम यदि वही पढ़ाएँ तो हमारा, हमारे यहाँ खड़ा होना बेकार है। तो ये हो गया Buddhism, हो गया। अब अगले कौन आ रहे हैं भैया? आओ मालिक, आहा हा हा, शंकर, आओ भाई शंकर पे।